एक ना सेक्शन था हमारे चैनल पे जो बिल्कुल ना ऐसा कोने में पड़ा था, कोने में, कि भाई साहब हमारे अंदर कोई हलचल नहीं है। मैंने कहा क्यों नहीं हलचल, खड़े हो जाओ, तुम्हारे लिए माउस पैड लाए हैं। तो भाई माउस पैड का रिव्यू ना बहुत टाइम से मिसिंग था चैनल पे, तो मैंने सीधा का सीधा दो माउस पैड मंगा लिए स्पिन बॉट कंपनी के। अब स्पिन बॉट मंगाने का रीजन क्या था, मैं माउस पैड सर्च कर रहा था और पहले मैंने आरजीबी माउस पैड के रिव्यू कर रखे थे, तो जिन्होंने देखे होंगे काफी पहले किए थे, तो मुझे लगा नॉन आरजीबी करते हैं। और ये वाले माउस पैड ना मुझे दिखने में बहुत अट्रैक्टिव लग रहे थे, ब्लैक और ग्रीन कलर के कॉम्बिनेशन में। मैंने कहा ये पूरी एनवीडिया वाली फीलिंग दे रहे हैं, इन्हें मंगा लेते हैं। तो इसके अंदर हमारे पास दो साइजेस हैं, एक एक्सेल साइज है और एक Extended वाला साइज है। एक्सेल के डायमेंशन है 800 बाय 300 और Extended के डायमेंशन है 900 बाय 400। ये 900 बाय 400 देखा जाए तो अभी तक का सबसे बड़ा माउस पैड होने वाला है मेरे चैनल का। मतलब इससे पहले छोटे वाले गए थे, भले Extended थे, डबल एक्सेल थे, ये सबसे बड़ा है, वेरी लॉन्ग। तो खोल लेते हैं डब्बे और करते हैं इनके बारे में बातचीत आज। सबसे पहले छोटे वाला डब्बा खोलते हैं। ये हमारा पन्नी में निकल गया माउस पैड। मेरा ना भी कुछ बोलने का मन कर रहा है पर अभी नहीं बोलता, दूसरे वाला भी खोल लेता हूं पहले। क्या क्या हो गया ये, मैं तो डब्बा फेंका था, इधर से क्यों गिर गया सामान। तो गाइज ये निकल गया हमारे माउस पैड। अब मैं अपने दिल की सच्चाई बताता हूं आपको, जब मैं इन्हें ऑर्डर कर रहा था ना तब मुझे लगा था यार नॉन आरजीबी होते हुए भी इनके प्राइस काफी ज्यादा लग रहे थे मुझे। जो एक्सेल वाला है ये एट फिफ्टी रुपीज का है और जो Extended वाला है बारह सौ पचास, ट्वेल्व फिफ्टी का है। तो मुझे लगा दूसरे ब्रांड्स में काफी सस्ते जाते हैं, चलो मंगा के देख लेते हैं। बट सीरियसली भाई वैल्यू फॉर मनी चीज है, इतनी बढ़िया क्वालिटी फर्स्ट लुक में मैं तो इंप्रेस ही हो गया भाई। और बिल्ड क्वालिटी के बारे में जब बात कर ही रहे हैं ना, तो जो साइड की स्टिचिंग है वो इसकी भाई बहुत बढ़िया लगी मेरे को। जितने भी माउस पैड मैंने अभी तक रिव्यू किए हैं या फिर मैंने देखे हैं जितने भी आज तक ऑफलाइन मार्केट में या जो भी फ्रेंड्स वगैरह के पास होते हैं, इसकी स्टिचिंग मुझे अभी तक की one of the best stitching लगी साइड्स की। मुझे नहीं लगता इसके थ्रेड्स वगैरह निकलने वाले हैं या फिर इसको कोई भी डैमेज होने वाला है। मतलब लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट है, एक बारी को देखा जाए। महंगी है, जैसे दूसरे माउस पैड से कंपेयर करते हैं थोड़े से एक्सपेंसिव है, बट वो एक्सपेंसिव ऐसे ही नहीं है। मतलब इसमें चीज यूज ऐसी की गई है कि लगता है कि हाँ भाई महंगी बातचीत वाला माल है। <laughs> और हाँ, इसके अंदर ना दो साइजेस हैं और दो साइजेस में दो वैरायटी भी है। एक आपको मिलता है स्पीड टाइप और एक आपको मिलता है कंट्रोल टाइप। स्पीड टाइप का जो टेक्सचर होता है वो काफी स्मूथ सा होता है। जो हमारे पास ये Extended वाला है बारह सौ पचास वाला, ये स्पीड टाइप वाला है, इसका क्लोजली टेक्सचर आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का है। और ये हमारा कंट्रोल टाइप वाला है, यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा खुरदुरा खुरदुरा पैटर्न है। ये दोनों आप साइड बाय साइड भी कंपेयर करके देख सकते हो। ये आपको ऊपर वाला स्मूथ लगेगा, ये वाला थोड़ा सा हार्श लगेगा। तो ब्रांड ने इसके अंदर ना दो वैरायटी दी है। जो स्पीड टाइप वाला है ये स्पेसिफिकली एफपीएस प्लेयर्स के लिए है, जो ई स्पोर्ट्स खेलते हैं, जिनको फास्ट मूवमेंट चाहिए, माउस बिल्कुल अटकना नहीं चाहिए या कुछ भी है। ऐसा नहीं आप इसके ऊपर दूसरे काम नहीं कर सकते स्पीड टाइप वाले पे कि हाँ बस ई स्पोर्ट्स के लिए या तो दूसरा मजा नहीं आएगा। डेडिकेटेडली एफपीएस वाले, बाकी सारे काम भी आप कर सकते हो। बट जो कंट्रोल टाइप वाले हैं वो उन लोगों के लिए जो स्टेबिलिटी वाले गेम खेलते हैं, ज्यादा माउस की मूवमेंट नहीं होती, उनके लिए आपका कंट्रोल टाइप है। और इवन स्टोरी गेम्स में भी, और जो भी ग्राफिक्स डिजाइनर है, एडिटर है या फिर थ्री डी मॉडलिंग करने वाले हैं, उनको भी कंट्रोल टाइप वाला ही मैं सजेस्ट करूंगा, क्योंकि काफी माइनर माइनर मूवमेंट्स होते हैं जिसमें आपसे गलती हो सकती है, तो ये वाला उनके लिए भी काफी काम आ सकता है। और इन्होंने स्पेसिफिकली लिखा हुआ है इंडियाज फर्स्ट 5 mm थिकनेस वाले जो माउस पैड है, मतलब इन्होंने बनाए हैं। मैंने कहा ऐसा नहीं हो सकता, कोई और तो ब्रांड होगा जिसने मतलब 5 mm का बना रखा होगा।
भाई पूरे अमेज़न पे ही नहीं था। Two M M three M M four M M इससे ऊपर है ही नहीं। फोर एम एम मैक्स है, किसी भी ब्रांड में उठा के देख लो। ये फाइव एम एम की थिकनेस के साथ आते हैं और मैं सच बता रहा हूँ थिकनेस काफी सही है और जो बिल्ड क्वालिटी है ना ओवरऑल इस माउस पैड की वो बहुत बढ़िया है। और मुझे एक और चीज की बहुत बढ़िया लगी, ये वाटर प्रूफ भी है। आप अपने सामने खुद देख सकते हो, मैंने पानी डाल के देखा, पानी एकदम से बह गया, मतलब कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि इसका जो टॉप सरफेस है वो कोटेड है, उसकी वजह से पानी इस पर टिकता ही नहीं है। तो अगर आप अपनी टेबल बैठ के कुछ खा पी रहे हो और कुछ भी लिक्विड वगैरह स्पिल हो जाए तो आपका माउस पैड खराब नहीं होगा, कोई चक्कर ही नहीं है। और इन माउस PADS का जो बेस है, बेस बहुत बढ़िया है, रबर का बेस इन्होंने अप्लाई किया है इसके अंदर। इसकी वजह से अगर आप इसको टेबल पे रखते हो तो बिल्कुल भी खिसकने के चांसेस नहीं है। इवन मैंने खुद ट्राई करके देखा, रखने के बाद काफी तेज तेज मूवमेंट की माउस से भी और इवन हैंड से भी करके देखी, ये हैंड से मूव नहीं हो रहा तो माउस से तो भाई भूल ही जाओ, होएगा ही नहीं। और जैसे कि मैंने आपको साइजेस बताए थे, एक्सेल और Extended आता है इसके अंदर, और एक्सेल और Extended दोनों टाइप के पैटर्न्स में मिलेगा, मतलब स्पीड टाइप में भी और कंट्रोल टाइप में भी। तो आप मतलब चारों में से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हो। तो भाई दिखाने के लिए तो दो ही बहुत होते हैं, आप अपने हिसाब से देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मैं दे दूंगा। अब अल्टीमेटली बात कर लेते हैं gaming एक्सपीरियंस को लेके। मैंने स्पीड टाइप वाला भी यूज करके देखा है और मैंने इसके अंदर कंट्रोल टाइप वाला भी यूज किया। दोनों के अंदर भाई जो एक एक्सपीरियंस मिला ना, वो सच में मतलब मजा तो आया, क्योंकि बहुत टाइम से मैं कॉस्मिक बाइट वाला और जेब्रॉनिक्स वाला यूज कर रहा हूँ अपने टेबल पे। वो वैसे गंदे भी हो चुके हैं, मुझे वैसे भी नए लेने थे, तो मैंने कहा रिव्यू भी बन जाएगा, नए मंगा भी लेता हूँ। और आरजीबी वाले में थोड़ा वायर वायर का ज्यादा झंझट हो जाता है, तो नॉन आरजीबी लेने की सोचा मैंने इस बार, और लगता है भाई वैल्यू फॉर मनी चीज ली है। gaming में भी मेरे को कोई दिक्कत नहीं हुई और नॉर्मल यूसेज में भी मतलब मेरे को कोई दिक्कत नहीं हुई। आप अगर Extended mousepad ढूंढ रहे हो, मतलब एक तो छोटा माउस पैड होता है, ये Extended वाले हैं जिसमें कीबोर्ड भी आ जाता है, तो डेफिनेटली भाई इसके लिए जा सकते हो। मेरे को तो भाई पसंद आ गए हैं ये, कोई कमी मेरे को ऐसा सच लगी नहीं है। आप लोग कौन कौन से माउस पैड यूज कर रहे हो इस टाइम पे, तो वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। कमेंट से हमारे थोड़ी मतलब हेल्प हो जाती है, आपको पता ही है, वीडियो थोड़ा आगे चली जाती है, ज्यादा एंगेजमेंट होती है, तो आप कमेंट करके बता देना। लाइक भी मार दो वीडियो को इसी बात पे, सब्सक्राइब कर दो पहली बार आया तो। मिलते हैं नेक्स्ट बढ़िया इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय।